हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Dhk Study पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग भारतीय संविधान का कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। और इससे पहले यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्लीज़ प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी ऐसा वीडियो डाला जाए तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। देखिए, क्वेश्चन नंबर वन है, किस अधिनियम द्वारा भारत में प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई थी? तो ये जो है भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत भारत में प्रांतों को स्वायत्तता प्राप्त प्रदान की गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ क्या है? तो ये दृढ़ राज्य, दृढ़ राज्य जो है शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ है। देखिए, भारतीय संविधान से प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया उसके सदस्य थे, तो उसके सदस्य कौन थे, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो सदस्य थे विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित लोग थे ये इसके सदस्य। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में आपात उपबंध कहाँ से लिया गया है? तो ये भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा लिया गया है आपात उपबंध को। अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? तो भारतीय संविधान सभा जो है कैबिनेट मिशन के सिफारिश पर, कैबिनेट मिशन के कहने पर बनाया गया था। प्रत्येक क्वेश्चन आप लोग बारीकी से पढ़ेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद थे भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं बिना देर किए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार के न्याय की बात की गई है? तो ये सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक के न्याय की बात की गई है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो जो संविधान का प्रस्तावना है इसमें भारत को एक प्रभु संपन्न समाजवादी और पंथ निरपेक्ष लोकतंत्र गणराज्य घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य कब बन गया? तो ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को भारत जो है पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया था, गणतंत्र बन गया था। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की उद्देशिका का संशोधन कितनी बार किया गया है? तो ये एक बार किया गया है, एक बार किया गया है संविधान की उद्देशिका का संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ पर हुआ है? तो ये संविधान में कहीं नहीं हुआ है, इसको आप लोग याद रखिएगा, ये संविधान में कहीं भी नहीं हुआ है संघीय शब्द का प्रयोग। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत क्या है? एक राज्यों का संघ है, ये कहा गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में, इसको आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में इंडिया को भारत भी कहा गया है? तो ये अनुच्छेद एक में इंडिया को भारत भी कहा गया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। भारत में किस प्रकार का संघवाद देखा जाता है? तो ये संघ बनाकर राज्यों का गठन करना, ये संघवाद देखा जाता है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो ये 26 जनवरी 1950 को लागू हो गया था भारतीय संविधान। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? ये थे B N Rao. B N Rao थे संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, सरकार की किस प्रणाली में द्विसदन पद्धति एक अनिवार्य लक्षण है? तो ये संघीय प्रणाली में द्विसदन पद्धति एक अनिवार्य लक्षण है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत एक कैसा देश है? तो भारत एक लोकतंत्र देश है, ये सबको पता है। आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है कहाँ से? तो ये इंग्लैंड से, इंग्लैंड से लिया गया है एकल नागरिकता। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा भाग नागरिकता के प्रावधानों से संबंधित है? तो ये संविधान का भाग दो जो है नागरिकता के प्रावधानों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संवाद निकट है, तो ये कनाडा के संविधान से, ये संविधान यहाँ पे होना चाहिए कनाडा के। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में भारतीय महासंघ की योजना किसके संविधान से ली गई है? मतलब कहाँ के संविधान से लिया गया है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये कनाडा के संविधान से लिया गया है, इसको आप लोग याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये शायद लास्ट क्वेश्चन है। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो ये भीमराव अंबेडकर जी को माना जाता है, ये तो लगभग लोगों को पता होगा। तो आज ये संविधान का क्वेश्चन हम लोग किए, आगे भी इसी तरह का वीडियो इस चैनल पे डाला जाएगा। तो यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्लीज़ प्रेस कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much.